हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका KD LEARNING HUB पे। सो बीपीएससी का पेपर जो कि 21 सितंबर को होने वाला है, अगर होता है तो अभी चांसेस, अ, कुछ भी कहा नहीं जा सकता क्योंकि एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आया है और अंदर से बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही है, यूपी, यूपीएससी का मेंस भी उसके उसी के बीच में, तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन अगर आपको 21 के अकॉर्डिंग अगर प्रिपरेशन करनी है तो आपके पास लास्ट 15 डेज बचे हैं और आप उस, आपको उसमें बहुत सारी प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। बेसिकली आपको रिविजन करना है और किस, अ, टॉपिक को सबसे ज़्यादा रिवाइज़ करना है ये सबसे बड़ा कंसर्न होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि बीपीएससी में, अ, जो डा-, पूरी एनालिसिस है वो ये बताती है कि सबसे ज़्यादा हिस्ट्री के क्वेश्चन ऑलमोस्ट 40 क्वेश्चन हिस्ट्री से पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद 25 टू 30 क्वेश्चन साइंस से होते हैं, ठीक है। बिहार स्पेशल, इसमें बेसिकली बिहार की जोग्राफी और बिहार की हिस्ट्री काफ़ी अच्छे से पूछी जाती है, ठीक है। और बिहार में जितने भी, अ, मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट करने वाले लोग थे, ठीक है। इसके अलावा करंट अफेयर, ये चार टॉपिक पे आप बहुत अच्छी कमांड बना लेते हैं तो ऑलमोस्ट आपके ह-, 100 क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, 100, अ, प्लस क्वेश्चन ही सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको एडवाइस करूँगी कि अगर आप, अ, बीपीएससी का प्री देने जा रहे हैं तो सबसे ज़्यादा फोकस इन चार टॉपिक्स पे करिए। इसके बाद आप, अ, पॉलिटी और ज्योग्राफी के, अ, पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो अब तो बात हो गई इन चार टॉपिक्स की। इन चार टॉपिक्स में भी आपको बेसिकली क्या पढ़ना है, ठीक है। तो अगर हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री की बात की जाए अगर तो हड़प्पा, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, ठीक है, मौर्य, अ, डायनेस्टी, गुप्ता डायनेस्टी, सेन, हर्ष, चोल और इसके अलावा सेन के अलावा एक और पाल डायनेस्टी, ठीक है। क्योंकि पाल डायनेस्टी जो है वो बिहार से बिलोंग करता है, तो, अ, सेन और पाल डायनेस्टी, डायनेस्टी से भी क्वेश्चंस आपके यहाँ पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हिस्ट-, अ, एंशिएंट में आपको इन सारे टॉपिक्स पे कमांड बनाना है, ठीक है। और ट्राई करना है कि एक दो दिन में आप इसको, इस पूरे एंशिएंट हिस्ट्री को रिवाइज कर जाएँ, तभी आपके 15 डेज में सारे टास्क पूरे हो पाएंगे। इसके बाद देखा जाए मिडिवल हिस्ट्री, तो मिडिवल हिस्ट्री में आपको बेसिकली सना, अ, सल्तनत काल, ठीक है, सिख, जो सिखों के कौन से गुरु थे, कौन से नंबर के सिख, अ, गुरु, अ, किस, अ, मुगल एम्पायर के टाइम पे थे, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बिहार में, ठीक है। तो एक बार सिख को आप साइमल्टेनियसली देखिएगा, मुगल एम्पायर देखना है आपको, और शेरशाह सूरी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। शेरशाह सूरी से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो आप, अ, क्योंकि शेरशाह सूरी जो जौनपुर और बिहार वाले एरिया से बिलोंग करते थे, इसलिए ये वाला, अ, शेरशाह सूरी वाला जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बिहार के पर्सपेक्टिव में। तो आप शेरशाह सूरी को अच्छे से पढ़ के जाएंगे मिडिवल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखिए अगर, तो that is, uh, modern history. Modern history में बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। कंपनी का आगमन, ठीक है, जितने, अ, इंडो कर्नाटिक, और फिर इसके अलावा जो कलकत्ता वाला था, ठीक है, बंगाल का, बंगाल से रिलेटेड जितने भी वॉर्स थे वो, ठीक है, प्लासी हो गया आपका, रिवॉल्ट ऑफ 1857 बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसमें से भी, अ, कुंवर सिंह का जो, अ, एस्पेक्ट है पूरे, अ, रिवॉल्ट में, ठीक है ना, उनको बहुत अच्छे से देख के जाइएगा।
सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म से एक या दो क्वेश्चन बन जाते हैं। बुक और ऑथर्स से भी क्वेश्चन बनते हैं। इसके अलावा गांधी जी का जो मूवमेंट है, ठीक है, चंपारण और चंपारण के अलावा खेड़ा और ये सब भी सविनय अवज्ञा, ठीक है, इन सबसे भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बिहार में। तो ट्राई करेगा कि गांधी जी के जितने भी मूवमेंट्स हैं उसको थ्रोली कवर कर ले और साथ ही में एक एक पॉइंट इसमें ध्यान रखने वाली बात होती है, ठीक है, कि किस दिन स्टार्ट हुआ था मूवमेंट, कितने लोग गए थे, ऐसे क्वेश्चंस भी बीपीएससी बनाते हैं। कांग्रेस के सेशन से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। इवन जो सेशंस कांग्रेस के बिहार में हुए हैं उससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो कांग्रेस के सेशंस भी आप थ्रोली पढ़ के जाएँ। इसके अलावा दो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ट्राइबल मूवमेंट और फार्मर मूवमेंट। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं ट्राइबल मूवमेंट से, तो आप ध्यान रखिएगा कि मॉडर्न में ये सारे टॉपिक्स कंपनी से आपके फॉर्मर रिवॉल्ट तक, इसको तो पक्का ही देख के जाए। इसके अलावा अगर आपको टाइम मिलता है तो अदर जो भी टॉपिक्स हैं उसको भी देखें। सो ये बात हो गई हिस्ट्री की। हिस्ट्री में हिस्ट्री के अलावा हम साइंस पे आते हैं। साइंस में जो फिजिक्स की बात कर ली जाए तो मेजरमेंट और यूनिट, ठीक है, जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ और नाइन टेंथ के सब्जेक्ट्स होते हैं ना फिजिक्स के, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं उससे क्वेश्चन बनाते हैं बिहार बिहार के पीसीएस में, ठीक है। इसके अलावा लाइट, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, साउंड और करंट, इससे क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं। वेव से पूछे जाते हैं, ठीक है, कि इंफ्रारेड या फिर आईआर की आईआर की या फिर अल्ट्रावायलेट रेस की कितनी इंटेंसिटी होती है, ठीक है, कौन सबसे विबग्योर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। जो आपके लेंसेज हैं, कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो फिजिक्स में ये सारे टॉपिक्स आप ध्यान से देख के जाइएगा। साउंड में भी अच्छे खासे क्वेश्चन बन जाते हैं। केमिस्ट्री की बात की जाए तो केमिस्ट्री में जो कोर केमिस्ट्री है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। Atomic structure, acid base and salt से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओर्स और मिनरल्स ध्यान रख के जाइएगा। अलॉयज, ठीक है, फॉर्म्स ऑफ कार्बन जैसे कि क्रिस्टली फॉर्म और अक्रिस्टली फॉर्म जो है, जिसमें ग्रेफाइट, फुलरीन और हीरा, डायमंड आता है, ये सारे देख के जाइएगा प्रॉपर तरीके से। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में भी थोड़ा बहुत देख लीजिएगा। पॉलीमर्स और फ्यूल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स आप ज़रूर देख के जाइएगा। बायोलॉजी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बायोलॉजी से ही होते हैं। बायोलॉजी में इवोल्यूशन और हेरिडिटी, जिसमें डी जेनेटिक्स आपका आ गया पूरा, ठीक है, डीएनए आरएनए से भी क्वेश्चंस बनते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम, विटामिन और न्यूट्रिएंट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा blood circulatory system, endocrine system, reproductive में प्लांट और एनिमल दोनों का, ठीक है। फोटोसिंथेसिस, डिजीज़ में सारे disease, bacterial, virus, fungi, plants related disease, ठीक है, और प्रोटोजोन डिजीज़, और इसके अलावा जो भी वैक्सीन्स बनाए गए हैं, ठीक है, उसको आप प्रॉपर ध्यान में रख के जाइएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं बीपीएससी के लिए। इसके बाद अगर बिहार स्पेशल की बात की जाए ठीक है, हमने साइंस और हिस्ट्री देख लिया, अब हम बिहार स्पेशल की बात करते हैं। तो बिहार का बजट और बिहार का इकोनॉमिक सर्वे जो लेटेस्ट वाला है, ठीक है, आप उसको देख सकते हैं। उससे दो या तीन क्वेश्चन आपके ज़रूर बनेंगे। बिहार की जो रिवर है, मतलब बेसिकली गंगा की जो ट्रिब्यूटरीज हैं और बिहार की जो छोटी रिवर्स हैं, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। बिहार की हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंशिएंट में बिहार का क्या रोल था या फिर बिहार में कौन कौन सी डायनेस्टी डेवलप हुई थी, ठीक है। जब आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो उसको बिहार के आसपास एस्पेक्ट में ज़रूर पढ़ें। इवन आप मिडिवल और मॉडर्न पे पढ़ रहे हो तो भी उसमें बिहार का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है या फिर बिहार के आस्पेक्ट में जितनी भी चीज़ें हैं उसको ज़रूर पढ़ के जाएँ। इसके अलावा प्लेसेस जो एग्रीकल्चर एस्पेक्ट से रिलेटेड है, जैसे कि कौन सी प्लेसेस पे क्या ग्रो होता है, ठीक है। इसके अलावा कौन सी प्लेसेस पे कौन सी स्कीम्स चल रही हैं, ठीक है। बुक्स और आथर्स ऑफ बिहार से भी एक दो क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे तो आप इसको स्किप मार सकते हैं क्योंकि एक या दो क्वेश्चंस बनेंगे, लेकिन अगर टाइम बचता है तो आप इसको ज़रूर देख के जाएँ, ठीक है। करंट अफेयर बिहार ओरिएंटेड जितने भी हैं उसको आप देख के जाएँ, ठीक है। और जितने भी मूवमेंट मूवमेंट हुए हैं बिहार से रिलेटेड, ठीक है, जिसमें बिहार के लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, उन बिहार के लोगों के साथ साथ उस मूवमेंट का लोकेशन, ठीक है, और उस मूवमेंट की क्या खास बात थी, ये सब कुछ आप ध्यान में रखेंगे और पढ़ के जाएंगे। इसके अलावा बिहार की सेंसेक्स, बिहार की सेंसेक्स आप ज़रूर पढ़ के जाइए। बिहार का एजुकेशन क्या है, एजुकेशन रेट क्या है, ठीक है, इससे रिलेटेड बिहार में पॉपुले-, पॉपुलेशन और डेंसिटी कितनी है, ये सब पूरा पढ़ के जाइए, क्योंकि लास्ट ईयर है सेंसेक्स पूछने का, अब सेंसेक्स का डाटा चेंज होने वाला है, तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि दो तीन क्वेश्चंस बनाए जाएँ इससे। और एक बार पेपर डल चुका है तो ज़्यादातर ट्राई किया जाएगा थोड़ा पेपर का जो लेवल है वो हार्ड ही रहेगा, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ये बात आप ध्यान में रखिएगा और इसी के एस्पेक्ट में अपनी पढ़ाई करिएगा। देखिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है आपके पास, तो आप ट्राई करिएगा कि फैक्ट्स पढ़ सकें, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ले सकें। कॉन्सेप्ट्स की बहुत ज़्यादा नीड नहीं है अभी प्री एग्जाम्स में, ठीक है। तो ज़्यादा ट्राई करिएगा कि मैक्सिमम जितने फैक्ट्स हो सके वो आप उसको कवर कर लें। करंट अफेयर्स की बात करें तो करंट अफेयर्स तो बहुत वास्ट टॉपिक होता, टॉपिक होता है, और मैं आपको कहना चाहूँगी कि जो आप डेली करंट अफेयर के कोई ना कोई टॉपिक को कवर करते रहिए। एक दिन या दो दिन में पढ़ाई नहीं हो पाती है करंट अफेयर की, ठीक है। तो आज से ही अगर आप अभी तक आपने स्टार्ट नहीं किया है तो डेली कोई दो, दो या तीन टॉपिक उठा लीजिए और उसको पूरा कवर करते रहिए और उसको थ्रोली रिवाइज भी करते रहिए। टॉपिक्स की बात करें तो budget, economic survey of India, ठीक है, ये बजट इंडिया की बात हो रही है, ठीक है। बिहार वाले में हमने बिहार और का बजट और इकोनॉमिक सर्वे कवर कर लिया। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ है, awards and honours, books and authors, summit जितने भी हुए हैं, कॉन्फ्रेंसेज हुए हैं, एक्सरसाइजेज हुए हैं, अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। फीमेल से रिलेटेड एक, एक या दो क्वेश्चन जरूर बनता है बिहार में कि आ, कौन सी चर्चित महिलाएं हैं, ठीक है, और उनका कंट्रीब्यूशन, ठीक है, वर्ल्ड में भी और इंडिया में भी। जितने भी महोत्सव हुए हैं आसपास के, बिहार के आसपास के जो नेटिव स्टेट्स हैं उनके बारे में भी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। कोई स्कीम चल रहा है बिहार, झारखंड में या फिर वेस्ट बंगाल में या फिर यूपी में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है बिहार के लिए।
ठीक है। इसके अलावा वन लाइनर करंट अफेयर्स जितने भी आप पढ़ सकते हो उसको आप जरूर प्रिपेयर करके आइए। तो ये तो मेन चार सेगमेंट्स की बात हो गई जिन पे आपको कमांड बनानी है। इसके अलावा जो बाकी के तीन चार सेगमेंट्स हैं उनमें आपको थोड़ा बहुत ध्यान देना है, जैसे कि पॉलिटी। पॉलिटी को आप छोड़ के नहीं जा सकते हो। पॉलिटी में जो पार्ट्स हैं, स्केड्यूल्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स हैं, ठीक है, ये तीनों आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है। प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है, टेन्योर क्या होता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर का, सीएम का और पार्लियामेंट से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उसको। पंचायती राज सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बिहार के लिए, इससे दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन तो मिनिमम आने ही आने हैं। तो आप ट्राई करिएगा कि पंचायती राज से जितने भी क्वेश्चन आप देख सकते हैं उसको देख के जाएँ। जुडिशरी से कभी कभी जजेस की एज या फिर रिटायरमेंट की एज पूछी जाती है या फिर अपॉइंटमेंट की एज पूछी जाती है, तो जुडिशरी को भी एक बार आप थ्रोली पढ़ के जाएँ, ठीक है। और जितने भी constitutional and non constitutional bodies हैं उनको भी आप एक बार देख के जाएँ, ठीक है, किसका टर्म कितना होता है। इसके अलावा नीति आयोग काफ़ी नया है, तो नीति आयोग से रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चंस बनते रहते हैं, तो आप नीति आयोग के बारे में प्रॉपर एक डिटेल स्टडी करके जाएँ। ज्योग्राफी की बात की जाए तो रिवर्स, मिनरल्स मिनरल डाटा जितने भी हैं उसको देखें आप। सेंसेक्स इंडिया का देख के जाएँ, ठीक है। नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो लेटेस्ट बने हुए हैं उनके बारे में थोड़ी नॉलेज हो तो अच्छी हो, अच्छा अच्छी रहेगी, ठीक है। सॉइल और वेजिटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ज्योग्राफी के लिए। ज्योग्राफी में रिवर्स और सॉइल इन दोनों से बहुत क्वेश्चन बनाते हैं बिहार में, ठीक है। माउंटेन से भी एक दो क्वेश्चन बन सकते हैं। क्लाइमेट का बेसिक आपको पता होना चाहिए, जैसे कि मान लो मैंगो शावर या फिर काल बैसाखी कहाँ पे मानसून को बोला जाता है, ऐसे क्वेश्चन ये लोग बनाते हैं। एग्रीकल्चर का डाटा आपको याद रखना है, ठीक है, कौन सी चीज़ के प्रोडक्शन में कौन सा स्टेट आ गया है, ठीक है, और बिहार के एग्रीकल्चर कैसा है। इसके अलावा मिनरल्स, कौन से मिनरल्स कहाँ से निकाले जाते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इकॉनमी की बात की जाए तो इकॉनमी में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं बनते, बजट और इकोनॉमिक सर्वे ही मेन इनका सोर्स होता है, ठीक है। फॉरेस्ट रिपोर्ट आप पढ़ सकते हैं बहुत बिहार के लिए भी और पूरे इंडिया का भी, ठीक है। और और जितने भी रिवॉल्यूशंस हुए हैं जैसे कि गोल्डन रिवॉल्यूशन या फिर ग्रीन रिवॉल्यूशन, इससे एक बार पूरा इसका डाटा देख के जाइए। मैथ्स के लिए मैं कहूँगी कि आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैक्सिमम टेन क्वेश्चन बनते हैं मैथ्स से, ठीक है। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप पूरा सॉल्व करके जा रहे हो तो आपके मैथ्स में फाइव टू सिक्स क्वेश्चन बन जाएंगे अगर पेपर नॉर्मल रहा तो, ठीक है। अगर पेपर बहुत टफ आता है तो नॉन मैथ्स वालों के लिए थोड़ा टफ हो जाता है, तो आप ट्राई करिए कि आप अदर सब्जेक्ट्स में ज़्यादा स्कोर कर सकें इन कंपैरिजन टू मैथ्स, ठीक है। और अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो आपसे चार पांच क्वेश्चन तो बन ही जाएंगे। फिर भी फिर भी मैं एडवाइस करूँगी जो स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन है उसको आप कवर करके जाएँ, ठीक है, मीन मीडियन मोड, और इसके अलावा एक दो क्वेश्चन जो परसेंटेज प्रॉफिट लॉस से आप कर सकते हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप देखते हैं तो आपको काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। सो, अगर आपने अभी तक पढ़ाई बहुत अच्छे से पढ़ाई तो आपने ऑब्वियसली की होगी, अगर अगर अभी तक ने आपने प्रॉपर रिवीजन स्टार्ट नहीं किया है तो इस प्रॉपर पॉइंट्स के अकॉर्डिंग आप अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट जितने भी टॉपिक्स हैं उसको कवर कर सकते हैं, उसके बाद आप अपने हिसाब से सारे टॉपिक्स पढ़ के जाइएगा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, इन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। सो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।